बर्थडे पार्टी हो या फिर हो कोई फंक्शन, अगर आपका भी कुछ मीठा खाने का मन कर रहा हो तो आप इस fruit custard की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल तरीके से बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो fruit custard बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ले ली है और इस पर हमने डाला है 500 सौ दूध। अगर आपके पास गर्म दूध हो तो आप वो भी ले सकते हैं और नहीं तो आप इसमें कच्चा दूध भी ले सकते हैं। और इस प्रकार चलाते हुए इस पर एक उबाल आने तक इसे हम पकाएँगे। आप इस fruit custard की रेसिपी को किसी भी मौसम में बना सकते हैं। अगर आप इसे गर्मियों में बनाएँगे तो आपको दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में इसे रखना पड़ेगा और अगर आप इसे ठंडियों के सीज़न में बनाएँगे तो इसे ठंडा करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस प्रकार चलाते हुए दूध में अच्छे से उबाल आ चुकी है तो आधा लीटर दूध में हमने एक कप चीनी डाली है। आप इसकी जगह चीनी का पाउडर भी ले सकते हैं। अब चीनी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिलाएँगे जिससे कि चीनी हमारी अच्छे से घुल जाए। इस प्रकार चलाते हुए एक मिनट बाद हमारी चीनी अच्छे से घुल गई है। तो अब हम गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे और फिर हम लेंगे एक बोल और इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर। ये हमने वनीला फ्लेवर का लिया था और इस पर हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक घोल बना के तैयार कर लेंगे। कस्टर्ड का घोल बनके हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इस घोल को इस दूध में डालेंगे और इसे स्पेचुला को अच्छे से चलाते जाएँगे जिससे कि इसमें लम्स ना पड़े और ये अच्छे से मिल जाए। और इसे इस प्रकार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए हम पकाएँगे। कस्टर्ड में कॉर्नफ्लोर होता है, इसे दूध में डालने के बाद दूध बहुत ही जल्दी से गाढ़ा होने लगता है। अब आप देख सकते हैं दूध हल्का गाढ़ा होने लगा है। तो अब हम इसे एक मिनट तक और पकाएँगे। दो मिनट तक इसे पकाने के बाद आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा इसमें कलर आया है और इसकी थिकनेस भी बढ़ गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे इस प्रकार चलाते हुए अच्छे से ठंडा कर लेंगे।
तो लीजिए, कस्टर्ड हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है तो अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। बोल में डालने के बाद हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। इसे हम ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे क्योंकि सर्दियों में ज़्यादा ठंडा कस्टर्ड नहीं खाया जाता। छः मिनट बाद हमने बोल को निकाल लिया है। अब हम डालेंगे इसमें कुछ फ्रूट्स, जैसे इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए एप्पल और फिर हम डालेंगे इसमें बिल्कुल बारीक कटे हुए बनाना। ये दोनों fruit custard में बिल्कुल मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। और फिर हम डालेंगे इसमें बिल्कुल बारीक कटे हुए ग्रीन ग्रेप्स और फिर डालेंगे इसमें बिल्कुल बारीक कटी हुई स्ट्रॉबेरी। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे न डालें। और फिर हम डालेंगे इसमें बिल्कुल बारीक कटे हुए ब्लैक ग्रेप्स। अब जाएँगे इसमें अनार के दाने। सभी फ्रूट्स डालने के बाद अब हम इन्हें अच्छे से मिलाएँगे। तो लीजिए, सुपर टेस्टी और बहुत ही हेल्दी fruit custard हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा ठंडा कटोरियों में सर्व करेंगे। तो लीजिए, fruit custard हमारा बनके तैयार हो गया है। अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आए तो नीचे जो लाइक का बटन है उसे ज़रूर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।